कभी ना कभी ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर आपको hichki ज़रूर आई होगी, है ना? तो ये एक hichki जो है आपको बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करवा रहती है। कभी समझो आप मीटिंग में बैठे हुए हैं और आपको hichki आने लगे, या मुझे याद है कि जब मैं क्लासरूम अटेंड कर रहा था, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की फ़िज़िक्स की क्लास चल रही थी, टीचर बहुत स्ट्रिक्ट थे और एकदम से मेरी hichki चालू हो गई। सर ने मुझे बाहर भेजा पानी पीने के लिए। पानी पीने के बाद भी वो hichki बंद ही नहीं होती थी। नाक बंद करके पानी पिया, कुछ भी किया, लेकिन hichki बंद नहीं होती थी। तो मेरी क्लास मुझे छोड़नी पड़ी कुछ समय के लिए। और tourettesyndrome होता है, जो आपने अगर रानी मुखर्जी की वो मूवी hichki देखी हो, वो तो बहुत ही डेंजरस कंडीशन है। मतलब एक अजीब सी कंडीशन है जब इंसान को hichki चलती जाती है, जब वो इंसान नर्वस होता है तो उसे hichki चलती जाती है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानना चाहते हैं कि नॉर्मल लोगों को, हमको tourettesyndrome की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, नॉर्मल लोगों को हमको hichki आखिर आती क्यों है, ये तो हम पता लगाएं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि hichki आपको kyon aati hai, मुझे kyon aati hai, लोगों को kyon aati hai, तो आपको एक काम करना है, वो है आपको इस वीडियो में मेरे साथ पूरी तरीके से बने रहना है। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, जो हमारा सीना होता है और हमारा पेट होता है, इसके बीच वाले एरिया को डायफ्राम कहा जाता है। और जब भी लंग्स में हवा भर जाती है ज़्यादा, तो ये डायफ्राम सिकुड़ने लगता है कभी-कभी, और इसमें स्ट्रेन बनने लगता है, इसमें कंपन होने लगता है। तब हमारी जो वोकल कॉर्ड है वो थोड़े समय के लिए इनएक्टिव हो जाती है और मुंह से हमारे hichki का जो साउंड आता है। तो ये बहुत ही नॉर्मल कंडीशन है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं होती है। थोड़ा सा अगर आप पानी पी लेंगे या नाक बंद के पानी पी लेंगे, या अपने ध्यान अगर आपका भटका दिया जाए तो भी hichki बंद हो जाती है। मेरी दादी जी जो थी वो कभी-कभी मुझे hichki चलती रहती थी तो वो एकदम से कुछ, वो देखो वो क्या है, इस तरीके से कुछ बोलती थी, ऐसा कुछ ध्यान भटका देती थी, तो वो hichki एकदम से बंद हो जाती थी। इससे मुझे तो ये निष्कर्ष मिलता है कि ये फिज़िकल कंडीशन तो है, थोड़ा-थोड़ा ब्रेन से रिलेटेड भी है। ऐसा हमारे देश में कहा जाता है कि अगर कोई हमें चाहने वाला कहीं याद कर रहा है तो फिर हमें hichki आने लगती है। तो आपको भी ऐसा लगता है कि अगर आपको लगता है तो फिर आप प्लीज़ मुझे बताइएगा। ऐसा भी लोग कहते हैं कि आप ढूंढना शुरू कर दीजिए कि कौन आपको याद कर रहा है, उससे आप वापस से याद करिए तो आपकी hichki बंद हो जाएगी। लेकिन ऐसा मुझे पता नहीं है अभी सही है कि नहीं है कि कोई याद करता है सात समुंदर पार आपको hichki यहाँ आती है, पता नहीं है। <laughs> मैं कन्विंस नहीं हूँ इस थॉट से।
थोड़ा बचकाना थॉट लगता है, लेकिन फिर भी इंडियन ट्रेडिशंस में तो ये माना जाता है। लेकिन जो डायफ्राम वाली बात है वो सही है। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी आज hichki के बारे में। तो अगर आपको पसंद आई है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स से शेयर करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको जल्दी मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसे ही इंफॉर्मेटिव फैक्ट्स आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।